गर्मी में हम ऐसा क्या खाएं कि हमारी स्किन और हमारा स्वस्त दोनों ही स्वास्त रहें। हमें ऐसे चीज चाहिए जिसको पचाने के लिए हमारी शरीर को ज्यादा एनरजी कंजियूम नहीं करनी पड़ती है। इसलिए जो आप ठंडी तासीर और गरम तासीर की बात करते हैं उसका मतलब यही है। गर्मी में ठंडी तासीर वाली चीज़े खाने हैं जिनको पचाने के लिए शरीर में एनरजी का इस्तमाल नहीं करना पड़ता है। दही उसके अलावा जो easily eat digestible vegetables हैं खीर, ककड़ी, टमाटर जो इस मौसम में इसी लिए आते हैं। दिन में कम से कम एक बार fruit helping जरूर लेंगे माने एक कटोरी भरके fruit का सेवन जरूर करेंगे ताकि vitamins और minerals हमारे शरीर में जाएं। बदाम जो आप सर्दियों में 4-6 खा रहे थे, गर्मियों में 2 कर दीजिए और बेना भिगोए उन्हें खाईए ताकि हमें उनका फायदा मिले, नुकसान ना मिले। पानी पीना बहुत ज़्यादा जरूरी है, 8-10 गलास पानी और सकेन साफ सुथरी स्वस्त रहेगी।